हाँ अब जिनको इस्टोन बार बार बनता है उनको एक तो चूना तो नहीं ही खाना फिर क्या करना है वो आप चाहे तो लिख लीजे एक मेडिसिन मैं बताता हूँ होमियोपैथी की है वो आपको किसी भी होमियोपैथी शौप में मिलेगी उसका नाम है बर्बेरिस अंग्रेजी में A-B भी होता ना A-B तो B-E-R-B-E-R-I-S B-E-R-B-E-R-I-S बर्बेरिस ये एक शब्द है इसके बाद आगे एक और शब्द है वल्गेरिस उसमें दूसरा वाला भी है V-U-L-G-A-R-I-S बर्बेरिस वल्गेरिस आगे लिखते ना है मदर टिंचर ये उसकी पुटेंशी है वो दुकान वाला समझेगा वो आपके लिए नहीं अब ये दवा लेनी है पंदरे बूने एक चोठाई का पानी गुन-गुना उसमें पंदरे बूने इस दवा की डालती है और दिन में तीन से चार बार पीना है सुबह दुबहर शामरा चार बार अधिक से अधिक कम से कम तीन बाद लगातार एक से 1,000 महिने कभी-कभी दो महिने भी लग जाते हैं तो जितने भी स्टोन जंहें कहीं भी हो गॉल्म ब्रेडर म मैं हो या तो किट्नी मिह हो या युरेत्रा के आसपास हो मूत्रमिंट में हो वो सभी स्टोट को डिजल्व कर पानी चौथाई कप गुर्गुना पानी परस से पंद्रे पूंदे चार बार लेना है एक से डेड़ महीने लगातार लेना दो महीने भी ले सकते हैं इस दवा का साइड इफेक्ट नहीं लगब मैंने देखा है 99% केस में दो महीने में ही सब तूटके निकल जाता है कभी-कभ लिए और उसके बाद एक दूसरी दवा जरूर लिख लिए ये तो है जब तूटके निकल गया दुबारा भविश में कभी ना बने उसके लिए एक दवा लिख लिए क्योंकि बहुत लोगों को बार बार टेंडेंसी है इक बार तूटके निकल गया बहुत अच्छा अब क कभी दुबारा नहीं आना चाहिए उसके लिए एक दवा है सी एच आई एन ए चाहिना सी एच आई एन ए चाहिना और उसके आगे लिखना है बन ताउजंड एक हजार नमबर ये लिक्विट फॉर्म में दवा लिए इसकी दो दो बून सीधे जीब पर डाल दीजे सुबह पर शाम बस एक ही दिन में तीन बार दे दीजे फिर भविष्व में कभी दुबारा स्टोन नहीं बनेगा नहीं पहले बर्बरिस लेना फूरा स्टोन आपका निकल जाए उसके बाद आप चाहिना लेना है इनना तो स्टोन है नहीं बढ़े नहीं बिलकुल नहीं ये गल्त हाँ फिर उसके बाद चाहिना वन ताउसें की दिन डोज ले लीजिए कर सकते हैं एक ही दिन लेना है तीन बार लेना है दो दो ड्रॉप सीधे जीव पर डाले हो सुबह दुपैर शाम बर्बरिस तीन महीने तो मैक्सिमम हो गया एक ही दिन लेना है तीन डोज बस वो सफीशेंट है